हेलो स्टूडेंट, मैं Naresh Kumar math by Naresh ji sir classes से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज फिर से हम msc previous, जिसके अंदर हमारे पास पेपर थर्ड है डीई एंड एसएफए यानी differential equation and special function, और आज इसके अंदर हमारे पास यूनिट सेकंड में लेक्चर्स नंबर वन स्टार है। वन स्टार का मतलब ये हमारे पास इस यूनिट सेकंड का अथवा वाला भाग है। आप जानते हैं कि ये यूनिट आपकी कब की पूरी हो चुकी है, यूनिट सेकंड, ठीक है भाई, जिसकी एमएससी जो msc previous साल में एक बार एग्जाम होती है उनके लिए आपको पता ही है यूनिट सेकंड क्वेश्चंस नंबर थ्री ए और बी आपका कंप्लीट हो चुका है। लेक्चर्स नंबर वन से लेके लेक्चर नंबर टेन तक, लेक्चर्स नंबर वन से लेके लेक्चर्स नंबर टेन तक। आज इसके हम अथवा वाला पार्ट क्वेश्चंस नंबर फोर है ए और बी पढ़ेंगे, जिसके अंदर हमारे पास स्टार्ट होगा लेक्चर से वन स्टार से लेके फाइव जाए सिक्स जाए कितना जाए वो हम देखेंगे, ठीक है। तो अगर आपके पास टाइम है, समझिएगा बात को, ये क्लास कौन से students लेंगे जिनके पास है msc previous का टाइम। अगर टाइम नहीं है तब तो आपकी यूनिट कंप्लीट हो चुकी है लेक्चर्स वन से लेके लेक्चर्स टेन तक। और अगर आप पढ़ने में इंटरेस्टेड हो और आगे चल के आपको आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड या फिर हमारे पास नेट गेट की एग्जाम क्लियर करनी है तो ये पार्ट है हमारे पास वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसमें बहुत सारी बातें आपको सीखने को मिलेगी। तो मैं तो यही कहूँगा जब समय होगा आपके पास एक्स्ट्रा तो आप इसे जरूर पढ़िएगा लेक्चर से वन स्टार को, ठीक है। और इसके उल्टे हमारे पास जो सेकंड सेमेस्टर्स के students हैं उनके लिए भी ये हमारे पास पेपर थर्ड ही है। पेपर का नाम एग्जाम में आएगा, उनके लिए डिफरेंशियल इक्वेशन सेकंड, ठीक है भाई। डिफरेंशियल इक्वेशन फर्स्ट है वो आप सेमेस्टर एक में पढ़ चुके हो और दूसरे वाले सेमेस्टर्स में आपके पास डिफरेंशियल इक्वेशन से सेकंड है और आपकी भी ये यूनिट सेकंड ही है, लेक्चर्स वन स्टार्ट होगा। यानी सेकंड सेमेस्टर के students के लिए हमारे पास कंपलसरी है और जिसका साल में एक बार एग्जाम होता है वो ऑप्शनल है। और मैं यही कहूँगा टाइम मिले तो आप इसके आगे के पार्ट जरूर देखिएगा, अदरवाइज आपकी ये यूनिट कब की ही पूरी हो चुकी है। लेक्चर्स वन से लेकर लेक्चर्स टेन तक देखिए, इसके बाद आपके पास अथवा वाला पार्ट स्टार्ट होता है, ठीक है। तो ये तो था आज हमारे पास इस लेक्चर्स में कि हम क्या पढ़ने वाले हैं, कौन से students को पढ़ना है और कौन से students को छोड़ना है। तो बहुत सारे students ने तो यही छोड़ दिया होगा क्योंकि एग्जाम पास में है तो आपकी यूनिट हो चुकी है, एक्स्ट्रा मत पढ़िएगा। अगर पढ़ने में इंटरेस्टेड हैं तो ही आप इसमें आगे बढ़िएगा, ठीक है भाई। तो ये था हमारे पास msc previous का आज यूनिट सेकंड का अथवा वाला पार्ट जो हमारे पास पेपर थर्ड है differential equations and special function का। ठीक है भाई, अब हम बात कर लेते हैं कि इस अथवा वाले पार्ट का सिलेबस कौन सा है। अब हम बात कर लेते हैं जो अथवा वाले भाग है उसके अंदर हमारे पास कौन कौन सा सिलेबस है, या सेकंड सेमेस्टर्स के students के लिए, या हमारे पास सेकंड सेमेस्टर्स के students के लिए यूनिट सेकंड का सिलेबस क्या है, यूनिट सेकंड का हमारे पास सिलेबस क्या है। तो आप एक बार एक नज़र में देख सकते हैं सिलेबस को। सिलेबस में है हमारे पास linear homogeneous boundary value problem, linear homogeneous boundary value problem, eigen value and eigen function और स्ट्रम लियोली, ठीक है, इसको लियोविल, लियोविल भी बोल सकते हो इसको, या लियोविल भी बोल सकते हो, साइंटिस्ट का नाम है स्ट्रम और Liouville boundary value problem, orthogonality of eigen function, reality of eigen value और लाग्रांज की आइडेंटिटी और पीरियोडिक फंक्शंस, लाग्रांज की आइडेंटिटी और पीरियोडिक फंक्शंस। ये हमारे पास सिलेबस में Topic हैं जिसे हम एक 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 करके सीखने वाले हैं। ठीक है भाई, ये हमारे पास अथवा वाले भाग का सिलेबस है जिसके अंदर हम एक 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 टॉपिक्स को सीखेंगे, उससे रिलेटेड एग्जाम्पल, क्वेश्चंस, थ्योरम जो भी होगा वो हम सीखेंगे। तो आप हेडिंग डालोगे कि हमारे पास पेपर थर्ड है, ठीक है भाई, हेडिंग डालोगे पेपर थर्ड है डिफरेंशियल इक्वेशन सेकंड, इसके अंदर हमारे पास यूनिट सेकंड है। अब देखिए इस पेपर के अंदर हमारे पास बुक कौन सी है, तो आपके पास जेपीएच की बुक है भाई, आपके पास जेपीएच की बुक है, आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे। बुक का नाम है हमारे पास differential equations volume second, differential equation volume second. Volume second का मतलब क्या है, वॉल्यूम फर्स्ट तो आप पढ़ के आए हो बीएससी सेकेंड ईयर के अंदर, जहां अवकल समीकरण चलती थी एक बुक, तो ये वो भी डिफरेंशियल इक्वेशन ही नाम था उस पेपर का, याद करो उस पेपर का नाम भी डिफरेंशियल इक्वेशंस था, तो वो तो वॉल्यूम फर्स्ट थे, ये हमारे पास वॉल्यूम सेकंड है, यानी जो बीएससी में पढ़ा उससे बहुत ही स्टैंडर्ड और हायर लेवल है हम इस differential equations के अंदर ही पढ़ने वाले हैं। तो ये हमारे पास जेपीएच की बुक है, और जेपीएच की बुक में ये जो सिलेबस है ये हमारे पास कहाँ मिलेगा, ये मिलेगा इस जेपीएच की बुक में चैप्टर नंबर थर्टीन के ऊपर। ध्यान दियो, बुक नहीं है तो कोई बात नहीं, हमारे पास चैप्टर नंबर थर्टीन के ऊपर मिलेगा, और चैप्टर थर्टीन का नाम ही हमारे पास है boundary value problem है।
इसका नाम हमारे पास है boundary value problem है। ठीक है भाई, इसका नाम हमारे पास boundary value problem है, या Sturm Liouville boundary value problem से eigen value, eigen functions, Lagrange identity, periodic functions वगैरह हम सब इसमें पढ़ने वाले हैं। ठीक है भाई, तो सब इसके अंदर हम पढ़ने वाले हैं। तो ये हमारे पास Syllabus हो गया। आज हमारे पास चैप्टर 13 का हम स्टार्ट करेंगे, क्योंकि Syllabus चैप्टर 13 वो यहीं से स्टार्ट होता है। Linear homogeneous boundary value problem, eigen value, eigen function, Sturm Liouville boundary value problem, orthogonality of eigen functions, Lagrange identity, reality और पीरियोडिक फंक्शंस वगैरह। ठीक है, तो आप हेडिंग डालिए कि आज हमारे पास चैप्टर 13 को हम स्टार्ट करेंगे और इस यूनिट सेकंड का लेक्चर 1 स्टार है, और स्टार का मतलब आप समझ जाओगे कि ये हमारे पास अथवा वाला पार्ट है। ठीक है भाई, स्टार का मतलब आप समझ जाओगे कि ये हमारे पास अथवा वाला पार्ट है। तो आइए अब हम बिल्कुल स्टार्टिंग से इसे स्टार्ट करें, छोटी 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 हम बातें सीखें जिससे हमारे पास इस चैप्टर में किसी भी प्रकार की दिक्कतें ना आए। तो आप हेडिंग डालो, हमारे पास चैप्टर नंबर 13 है, चैप्टर्स नंबर 13 है, बुक है हमारे पास जेपीएच की। अगर आपके पास बुक नहीं है तो कोई बात नहीं, हम आपको बुक की कमी महसूस नहीं होने देंगे। ठीक है, और चैप्टर 13 का नाम है boundary value problem. बस केवल आप इतना लगा लो, boundary value problem हमारे पास नाम है। ठीक है, अब अगर हम सेमेस्टर सिस्टम्स वाले students को ध्यान में रखें, क्योंकि मैं इनके लिए कंपलसरी है, साल में एक बार वाले तो ऑप्शनल, पढ़े ना पढ़े अलग बात है। तो सेकंड सेमेस्टर में स्टार्टिंग में जो क्वेश्चन आता है आपको छोटी छोटी डेफिनेशंस पूछता है, फिर आगे आपकी ऐसे स्टार्ट हो जाती है यूनिट सेकंड, जिसमें आपको क्वेश्चंस नंबर 2 या 3 में से कोई एक करना होता है। तो इससे पहले हम छोटी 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 डेफिनेशंस के ऊपर अच्छे से फोकस करेंगे, क्योंकि एक एक दो दो एक एक दो दो नंबर से ही आपकी परसेंटेज में सुधार होगा। तो देखिए हम स्टार्ट करें चैप्टर 13 को, और चैप्टर 13 का नाम है boundary value problem. इससे पहले हम स्टार्ट करें boundary value problem. यह चैप्टर का नाम है भाई हमारे पास boundary value problem. आगे चल के इसे हम बीवीपी लिखेंगे शॉर्ट में, तो वो हम बाद में आपको बता देंगे। ठीक है, इससे पहले हम सीखें आखिर कि हमारे पास boundary value problem क्या होती है। उससे पहले हम छोटी छोटी कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशन से सीखते हैं। जैसे हमारे पास इतना तो आप जानते हैं कि मैं जैसे ही बोलूं कि भाई फंक्शन क्या होता है, तो आप तुरंत बोल दोगे f of x is equal to y या f belong x tends to y, जो इस प्रकार से डिफाइन है। फिर हम बात कर लेते हैं वन वन फंक्शन है, ऑन टू फंक्शन है, हमारे पास one one and onto function है, फिर सिमेट्रिक फंक्शन है, पीरियोडिक फंक्शन है, न जाने हमारे पास कितने सारे टाइप्स ऑफ फंक्शंस की बात करें तो।
तो आज हमारे पास एक नया फंक्शन आपको पढ़ने को मिलेगा, Orthogonal Function. लिखिए, सबसे पहले ही पहले हम छोटी छोटी इन डेफिनेशंस की शुरुआत करेंगे। तो ऑर्थोगोनल हम पढ़ रहे हैं, वो है हमारे पास Orthogonal Function. यस, हमारे पास इस Syllabus में स्टार्ट करें। सबसे पहले ही पहले इस यूनिट सेकंड के अंदर जो हम डेफिनेशंस पढ़ेंगे वो हम पढ़ेंगे कि Orthogonal Functions हमारे पास क्या होता है। समझिएगा, हमारे पास हम दो टाइप के फंक्शंस पढ़ेंगे इधर, Orthogonal Function और हमारे पास नॉर्मलाइजेशंस फंक्शंस। ठीक है, हम दो प्रकार के यहाँ पढ़ेंगे। चलो दोनों ही डेफिनेशंस लगा देते हैं। एक तो हम पढ़ेंगे Orthogonal Function, दूसरा हम पढ़ेंगे नॉर्मलाइज, ठीक है, नॉर्मलाइज फंक्शंस या परसामान्यकरण फंक्शंस बोलते हैं हिंदी के अंदर, मतलब इसको हम थोड़ा सा विस्तार से पढ़ेंगे नॉर्मलाइजेशन से फंक्शंस को। तो दो प्रकार के हमारे फंक्शंस पढ़ने हैं, Orthogonal Function और नॉर्मलाइज फंक्शंस। इसको आप ऐसे समझिए कि जैसे मान लो हमारे पास एक फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, समझिएगा इस बात को, हमारे पास एक फंक्शन है एफ ऑफ एक्स और इसमें एक्स वेरिएबल है, बिलोंग करता है किसी क्लोज इंटरवल ए बी के अंदर, किसी क्लोज इंटरवल ए बी के अंदर एक्स है हमारे पास बिलोंग करता है। माना एक फंक्शन है हमारे पास एफ ऑफ एक्स, एक्स बिलोंग कर जाए हमारे पास ए बी के अंदर। फिर हमने माना कि एक दूसरा फंक्शन और है जी ऑफ एक्स, उसके अंदर का वेरिएबल है वो भी एक्स ए से बी में बिलोंग करता है। दूसरा फंक्शन है हमारे पास जी एक्स, एक्स बिलोंग ए से बी में, ये भी बिलोंग करता है। तो अगर हमारे पास ये फंक्शन इस प्रकार से आ जाए कि इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन, इस फंक्शन का और इस फंक्शन का दोनों का मल्टीप्लाई इंटीग्रेशंस कर दें एक्स के रिस्पेक्ट में, इंटीग्रेशंस कर दें एक्स के रिस्पेक्ट में, लिमिट लगा दें इसके इस इंटरवल ए से बी की, अगर ये हमारे पास जीरो आ जाए, देखो कोई गारंटी नहीं है आए जीरो आए या कुछ और रिजल्ट आए, बट अगर हमारे पास किसी एक इंटरवल के अंदर, समझिए इस बात को, अगर हमारे पास एक इंटरवल के अंदर कोई दो फंक्शन इस प्रकार से हैं कि उन दोनों फंक्शन का हमने मल्टीप्लाई किया और इसका इंटीग्रेशन किया और लिमिट रखी हमने वही इंटरवल ए टू बी और उसका संयोग से अगर जीरो आ जाए तो ये हमारे पास Orthogonal Function कहलाएगा, ये हमारे पास Orthogonal Function कहलाएगा।
भाई दो ही कंडीशन होंगी, या तो जीरो आएगा या जीरो नहीं आएगा, ठीक है। मान लो अगर जीरो आ गया तब तो ये Orthogonal Function कहलाएगा, अदरवाइज हम कोई और दूसरा देखेंगे या कोई नया नाम देंगे। तो ये हमारे पास एक डेफिनेशन है Orthogonal Function की, इसी को ही मैं लैंग्वेज के अंदर लिखूंगा। तो देखो याद रखने का सबसे अच्छा तरीका है हमारे पास कि हमारे पास एक इंटरवल है ए टू बी, उसके बीच में कोई वेरिएबल एक्स है यानी चर एक्स है। अगर दो फंक्शंस एफ ऑफ एक्स भी इस इंटरवल ए से बी के बीच में बिलोंग करते हैं, दूसरा function g of x x belong A to B भी इसी इंटरवल के अंदर बिलोंग करता है, तो अगर दोनों का मल्टीप्लाई करें इंटीग्रेशन से dx के रिस्पेक्ट में और लिमिट लगाएं इसी इंटरवल ए से लेके बी की ओर, और अगर संयोग से इसका आंसर से जीरो आ गया तब तो ये हमारे पास कहलाएगा Orthogonal Function, तभी हमारे पास क्या कहलाएगा, Orthogonal Function. तो मेन बात तो ये है। अब इसको स्टैंडर्ड लैंग्वेज में लिखते वक्त आप इसकी लैंग्वेज कैसे भी घुमा सकते हो। वेरिएबल एक्स की जगह आप वेरिएबल y भी रख सकते हो, तो यहाँ y, यहाँ y, यहाँ dy कर दियो। ए से इंटरवल ए बी की बजाय आप ए टू बी या एक्स वन से या मतलब कोई दूसरा नया सिंबल ले सकते हो, या जीरो टू वन आ जाएगा, टू टू फाइव कुछ भी मान लो सिंबल आ जाए, सी टू डी भी आ जाए, या हमारे पास एफ ऑफ एक्स की जगह एफ ऑफ एक्स आ जाए। हो सकता है हमारे पास जी एक्स की जगह फाई एक्स आ जाए, जैसे आपकी बुक में जी की जगह फाई काम में लिया है तो हम जी की जगह भाई फंक्शन ही तो है ये, जी ऑफ एक्स काम में लो या फाई ऑफ एक्स काम में लो। तो अगर अपन जेपीएस की बुक के अकॉर्डिंग देखें तो उन्होंने एक फंक्शन को एफ ऑफ एक्स माना है, दूसरे को फाई ऑफ एक्स माना है। आप कोई भी दो फंक्शन मान सकते हो, जरूरी नहीं आप एफ मानो, आप साई भी मान सकते हो, तो यहाँ साई भी कर देना। बट आमतौर पे हम दो फंक्शंस लेके चलते हैं, इसको हम एक को नाम दे देंगे एफ और एक को नाम दे देंगे हम जी, ठीक है। और मान लो बुक की सेम डेफिनेशंस लिखना चाहो तो आप एक बार यहाँ फाई भी बदल के कर सकते हो, इस बात से हमें रत्ती भर भी फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि लैंग्वेज हमारे पास ऐसी रहेगी कि दो फंक्शन जो किसी एक सेम इंटरवल के अंदर, समझिए दो फंक्शन हैं एक ही इंटरवल के अंदर बिलोंग करते हैं, तो दोनों का मल्टीप्लाई इंटीग्रेशन होके उसी इंटरवल की लिमिट लग जाए और बराबर अगर जीरो आ गया, और बराबर अगर जीरो आ गया तो ये क्या कहलाएगा, Orthogonal Function कहलाएगा। क्या कहलाएगा भाई, हमारे पास Orthogonal Function कहलाएगा। अब इसी को मैं लैंग्वेज के अंदर लिख रहा हूं, तो आप मेरे साथ साथ लिखिए Orthogonal Function की डेफिनेशन। तो ये Orthogonal Function की डेफिनेशन हमारे पास क्या आ जाएगी, टू फंक्शन, यस हमारे पास से दो फंक्शन से f x and g x. अब आपकी मर्जी भाई, f x and g x, चाहो तो आप फाई ऑफ एक्स लिख सकते हो या एक बार मैं चलो जी ही लिख देता हूं, ठीक है, आगे चल के बदल लेंगे भाई, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसकी जगह हमारे पास कोई भी फंक्शन हो सकता है। तो हमने माना कि two functions f of x and g of x दोनों के लिए ही दोनों के लिए ही हमारे पास एक्स बिलोंग करता है close interval a to b. Language में लिखने की जरूरत नहीं भाई, क्लोज इंटरवल ऐसी साइन लगा दोगे ना समझ जाओगे ना। ये ओपन इंटरवल होता है, ये हमारे पास सेमी ओपन या सेमी क्लोज, या ये भी सेमी ओपन या सेमी क्लोज, और बड़ा ब्रैकेट आ जाए तो ये हमारे पास क्लोज इंटरवल होता है। और इसकी बजाय इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, ये भी सेमी आधा खुला मतलब आधा संवर्त और आधा विवर्त है। तो ये हमारे पास क्लोज इंटरवल है। तो हमने लिख दिया कि let f x and g x be two functions. देखिए हमारे पास है let f x and g x, या two functions, two functions f x and g x दोनों ही हमारे पास बिलोंग करते हैं, x belong a to b is said to be orthogonal function, is said to be orthogonal, तब ये फंक्शन हमारे पास ऑर्थोगोनल कहलाएंगे, ऑर्थोगोनल कहलाएंगे इसी इंटरवल ए बी के अंदर, ऑर्थोगोनल कहलाएंगे इसी इंटरवल ए बी के अंदर। If, if integration a से बी, if integration a से बी दोनों फंक्शंस का multiply small f of x और g of x into d x is equal to zero, is equal to zero. तो मैं बता चुका हूं, काम की बात हमारे पास यही है। अब आप चाहे इसे उल्टा लिखो, सुल्टा लिखो, कैपिटल एफ लिखो, कैपिटल जी लिखो, साई लिखो, फाई लिखो, ईटा लिखो, जो भी आपको अच्छा फंक्शन समझ में आए वो लिखो। बुक वाले ने आपके यहाँ फाई बना के और इसको थोड़ा सा कंफ्यूजन ऐसे कर दिया है, थोड़ा सा रुतबा बढ़ा दिया इसका, एकदम से वीआईपी फील होता है। आगे आगे ये क्या करेगा, एक को साई काम में ले लेगा, तो फिर सडनली ऐसे देखेंगे तो हमें नया ही फंक्शंस दिखाई देगा। पर समझ जाना, कोई दो फंक्शन जो एक ही इंटरवल, एक ही इंटरवल भी कौन सा क्लोज इंटरवल के अंदर बिलोंग करते हैं, तो उनकी लिमिट लग के अगर जीरो आ जाए तो ये हमारे पास ऑर्थोगोनल कहलाएगा, तब ये हमारे पास ऑर्थोगोनल कहलाएगा। ठीक है भाई, तो ये तो था हमारे पास ऑर्थोगोनल सेट। जैसे हमने लिया है, एक एफ लिया है, एक जी लिया है, एक बार के लिए एक एफ लिया है और एक जी लिया है। ठीक है भाई, अब इसी डेफिनेशंस के अंदर अगर ये दोनों एक समान हो जाए, समझिए इस बात को, अगर एफ और जी हमारे पास बराबर हो जाए, यानी एक ही बात हो, एक ही फंक्शन हो हमारे पास, मान लो केवल और केवल एक ही फंक्शन से एफ ऑफ एक्स, तो इसकी जगह भी हम क्या रखेंगे, एफ ऑफ एक्स, और अगर इसके बराबर संयोग से वन आ जाए तो ये हमारे पास नॉर्मलाइजेशन फंक्शंस कहलाएगा।
या नॉर्मलाइज फंक्शंस कहलाएगा। समझिए, अगर ये हमारे पास दोनों फंक्शन सेम हो जाए, बस इतना सा ही फर्क करना है, दोनों फंक्शन सेम हो जाए और इसके बराबर वन आ जाए, तब ये हमारे पास नॉर्मलाइज फंक्शन कहलाएगा, तब ये हमारे पास नॉर्मलाइज फंक्शन कहलाएगा। तो इसको लिए हम क्या लिखेंगे, टू फंक्शन नहीं लिखेंगे ना, क्योंकि दोनों एक जैसे ही हो जाएंगे। तो इसके लिए हम क्या लिखेंगे, ए फंक्शन, ए फंक्शन, तो देखो दो फंक्शन के लिए तो एस लगाया, बहुवचन के लिए इसको हम सिंगल छोड़ेंगे। ए फंक्शन से एफ ऑफ एक्स, तो दोनों फंक्शन सेम हो जाएंगे इसलिए एक ही लिखेंगे। फॉर एक्स बिलोंग करता है, फॉर एक्स बिलोंग करता है क्लोज इंटरवल ए बी के अंदर, is said to be, is said to be, is said to be normalise, is said to be normal, पहले पूरा नाम लिख देना नॉर्मल का, फिर आई जेड ई डी और लगा देना, नॉर्मलाइज कहलाएगा। इसी इंटरवल ए बी के अंदर, in close interval A B के अंदर, if in close interval A B के अंदर इफ, मतलब ये हमारे पास दोनों एक जैसे हो जाए, तो या तो इसकी जगह एफ हो, इसकी जगह एफ, या दोनों जी और जी रखिए। तो हमने यहाँ एफ माना है, तो इंटीग्रेशन ए से बी आ जाए और एफ ऑफ एक्स और एफ ऑफ एक्स, इसको क्या लिख सकते हो भाई, एफ ऑफ एक्स का होल स्क्वायर है ना भाई, दोनों ही सेम मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो एफ ऑफ एक्स का whole square into d x, और संयोग से इसके बराबर में हमारे पास जीरो नहीं वन आ जाए, वन आ जाएगा तो ये नॉर्मलाइज फंक्शन कहलाएगा, जीरो आएगा तो एक normal Function कहलाएगा। मतलब वो, वो वाला, ये वाला नॉर्मली सिंपल जैसे फंक्शन बोलते हैं ना, तो फंक्शन का मतलब बराबर जीरो आएगा तो इसे हम कोई नाम नहीं देंगे। और अगर ऐसी सिचुएशंस के अंदर हमारे पास इक्वल वन आ गया तो ऐसा फंक्शन हमारे पास नॉर्मलाइज फंक्शंस कहलाएगा। समझिए इस बात को, ऐसा फंक्शन से हमारे पास से नॉर्मलाइज फंक्शन से कहलाएगा। ठीक है भाई, तो ये हमारे पास दो छोटी छोटी डेफिनेशंस थी। तो एफ की जगह आपके पास मान लो आपकी बुक में यहाँ मान लो फाई दे रखा है, ये फंक्शन फाई ऑफ एक्स, तो यहाँ फाई ऑफ एक्स का whole square into d x, तो रटने की जरूरत नहीं है, आप कोई भी फंक्शंस ले सकते हो, एफ लीजिए, जी लीजिए, फाई लीजिए, साई लीजिए, कैपिटल एफ लीजिए, कैपिटल जी लीजिए, आपकी मर्जी। F one, F two, F three, F four, F five, कैसे भी इसके अंदर आप ले लीजिए, क्योंकि हमें यहाँ दो फंक्शंस चाहिए और यहाँ एक ही फंक्शंस का होल स्क्वायर दो बार लिखना है और इक्वल में हमें क्या लिखना है, वन लिखना है। ठीक है भाई, तो ऐसी डेफिनेशन हमें एग्जाम में पूछी जा सकती हैं, एक एक दो दो नंबर की छोटी छोटी परिभाषाएं हैं, तो आप याद रखोगे। अब मेरे हिसाब से आपके कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए कि Orthogonal Functions क्या होता है और हमारे पास नॉर्मलाइजेशन से फंक्शन से या नॉर्मलाइज्ड फंक्शन से क्या होता है।
ठीक है भाई, नॉर्मलाइज्ड फंक्शन से क्या होता है। अब देखिए हमारे पास इन दोनों को मैं क्या करता हूं, अगर मैं इन दोनों फंक्शंस को लिखूं, जैसे मैं आंसर्स देखियो एक बार आप, पहले वाले का आंसर तो ये है a to b f of x g of x into d x is equal to zero, और दूसरे वाले का आंसर है ए टू बी, दूसरे वाले का आंसर है a to b f of x का whole square into d x is equal to one. ये तो है हमारे पास नॉर्मलाइज फंक्शन। अब याद रह जाएगा ना, ए बी इंटरवेल वगैरह है, कौन सा फंक्शन है कौन सा फंक्शन नहीं है। ये है हमारे पास orthogonal function, ये है हमारे पास orthogonal functions. ठीक है भाई, ये है हमारे पास orthogonal function. अब हम क्या करते हैं, तीसरी डेफिनेशन लिखेंगे ऑर्थोनॉर्मल सेट। तीसरी डेफिनेशन हम लिखेंगे ऑर्थोनॉर्मल सेट, और इसी को ही देखते हुए लिखेंगे। तीसरी डेफिनेशन लिखिए आप ऑर्थोनॉर्मल सेट। यस, तीसरी डेफिनेशन है हमारे पास ऑर्थोनॉर्मल सेट क्या होगा। तो सिंपल सी बात है, बस ये तो हमारे पास दो के लिए सत्य है, इसके अंदर हम one two three four five n तक चलने देंगे। समझिए इस बात को। हमारे पास ऑर्थोनॉर्मल सेट के अंदर हमें क्या करना है, यहाँ तो केवल और केवल दो फंक्शंस थे, तो यहाँ हम एन फंक्शंस लेके चलेंगे। बस दोनों में हमारे पास इतना सा ही फर्क है। देखिए यहाँ तो दो फंक्शंस लेके चले, ए टू बी, एक एफ ऑफ एक्स ले लिया, दूसरा जी ऑफ एक्स ले लिया। एक बार मैं इसको बोलता हूँ भाई, ये एफ वन है और ये एफ टू है, क्योंकि मैंने बताया था कैसे भी लिख सकते हो बदल बदल के सिंबल, दो ही फंक्शन लेने हैं। तो दो फंक्शंस मल्टीप्लाई में होंगे तब तो ये orthogonal function हो जाएगा। अगर हमारे पास बहुत सारे आ गई F one, F two, F three और मान लो एफ एन तक आ गई, हमारे पास एफ एन तक आ गई into d x is equal to zero, तो यहाँ तो हमारे पास मतलब यहाँ दो तक होता तब तो हम क्या बोल देते कि ये हमारे पास orthogonal function है, बट यहाँ हमारे पास एन सारे आ गए तो हम क्या बोलेंगे कि एन फंक्शन बोलें क्या? नहीं, एन फंक्शंस तो अच्छा नहीं लगा, इसको ऐसे बोलो कि सेट ऑफ फंक्शंस बोलो, एक सेट ऑफ फंक्शंस बोल देंगे। सेट ऑफ फंक्शंस मतलब सेट में हम ऐसे लिखते हैं, है ना भाई, सेट के अंदर हम ऐसे लिखते हैं। तो हम डेफिनेशंस लिखेंगे ऑर्थोनॉर्मल सेट हमारे पास क्या होता है। यस, डेफिनेशंस लिखेंगे हमारे पास ऑर्थोनॉर्मल सेट क्या होता है। तो सबसे पहले लिखेंगे a set of function, orthonormal की डेफिनेशंस में लिखेंगे a set of functions, A set of functions और सेट का साइन लगाएंगे और यहां लिख लो एफ और नीचे मान लो जैसे मैंने के लिख दिया, k into x, f k into x, तो के is equal to क्या आएगा, वन टू से लेके एन तक। तो मैं लिखूंगा के बिलोंग करता है नेचुरल नंबर के अंदर, के बिलोंग करता है नेचुरल नंबर के अंदर। क्या लिखूंगा भाई, फॉर एवरी, पता नहीं ये तो, for every interval a to b, for every x belong करेगा ए टू बी, वही पहली वाली definition, for every x belong करेगा, for every, for every, for every x belong करेगा इंटरवल ए टू बी के अंदर, x belong करेगा इंटरवल ए टू बी के अंदर, is said to be orthonormal set, is said to be, is said to be orthonormal set, is said to be orthonormal set in interval A B if in interval A B, in interval A B if ये हमारे पास कहलाएगा ये थी, ठीक है। तो बिल्कुल सिंपल सा है, इंटीग्रेशन से ए से बी, एक तो आ जाएगा, दो, दो, दो ही तो मल्टीप्लाई होते हैं, एक एफ और एक जी, तो हम ऐसे मान लेंगे एफ ऑफ एम एक्स और दूसरा है f of n x into d x is equal to zero, is equal to zero. और देखिए ध्यान देना, दोनों डिफरेंट डिफरेंट, एक एफ वन है दूसरा एफ टू है, या एक एफ है एक जी है, तो यहाँ एम और एन बराबर नहीं आने चाहिए, एवरीवेयर एम और एन बराबर होने नहीं चाहिए। और एम और एन किसके अंदर जाएंगे भाई, नेचुरल नंबर के अंदर जाएंगे। एम और एन किसके अंदर जाएंगे, दोनों ही हमारे पास नेचुरल नंबर के अंदर जाएंगे। बस ये डेफिनेशन है ऑर्थोनॉर्मल सेट की। शायद आप इसे समझ पाओ, शायद, शायद अगर आप थोड़ा सा वापस डीपली जोर दे के या पहले पूरा हाथ से लिखिए अपने डेफिनेशन से, क्योंकि लिखने का अपना अलग ही पावर होता है, है ना भाई। लिखने का हमारे पास अलग ही पावर होता है, लिखने के बाद चीज़ें बहुत लंबे समय तक और कंठस्थ रूप से याद रहने की गारंटी रहती है। और कुछ students केवल ऐसे फिल्म हॉल की तरह देखते हैं कि हाँ इसे देखिएगा और समझिएगा, तो मेरे को नहीं लगता कि अपनी क्लासें इस प्रकार से देखने के लिए। अपनी क्लास का सीधा सा मकसद है, पहले रफ कॉपी लीजिए, साथ साथ लिखिएगा, बैठिएगा, समझिएगा, उसके बाद खुद के हाथ से ही अपने नोट्स उतारिएगा। इसीलिए मैं कोशिश करता हूँ, कोशिश नहीं हंड्रेड परसेंट ही कोशिश रहती है अपनी कि किसी को मैं नोट्स प्रोवाइड ना करवाऊँ। इन रियर केस अलग बात होती है, ठीक है। तो उसके पीछे उद्देश्य यही है। तो देखिए अभी अभी हमने ऑर्थोगोनल, अभी अभी हमने Orthogonal Functions निकाला है।
Orthogonal functions में दो फंक्शंस हुआ करते थे, एक एफ ऑफ एक्स और एक जी ऑफ एक्स, और d x is equal to zero. तो ये अपने आप में एक फंक्शन है, ये अपने आप में एक फंक्शन है। अब की बार अगर मैं इसका ले लूं सेट ऑफ फंक्शंस, तो इसका हमने सेट ऑफ फंक्शंस मान लो एफ ऑफ एक्स ले लिया, और इसका सेट ऑफ फंक्शंस मान लो एफ ऑफ, इसे थोड़ा सा डिफरेंट कर लो बस, इज इक्वल टू जीरो। और ये दोनों आपस में बराबर होने नहीं चाहिए, अदरवाइज क्या होगा वो भी बताएंगे। अगर दोनों बराबर हो गए तो ठीक है एम और एन आ जाएगा। तो यही हमने लिखा है ऑर्थोनॉर्मल सेट की डेफिनेशन के अंदर है कि a set of function, a set of function f of k x, k को बता दिया बिलोंग करता है नेचुरल नंबर के अंदर, के को बता दिया हमने बिलोंग करता है नेचुरल नंबर के अंदर, फॉर एवरी लैंग्वेज में आई जाएगा x belong a to b is set to be orthonormal set in interval a b, in interval a b if, if ऐसा आ जाए तो, ऐसा आ जाए तो ठीक है। अब बताइए अगर m और n बराबर हो गए तो क्या होगा भाई, साथ साथ ये भी देख लो, अगर m और n बराबर हो गए, अगर हमारे पास m और n बराबर हो गए तो क्या होगा, तो ये होगा हमारे पास a to b, मान लो m लिखो या n लिखो, तो जैसे मान लो मैंने m ही लिख दिया तो f of m x, f of m x दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो होल स्क्वायर आ जाएगा dx, और इसके इक्वल में क्या आएगा वन, ध्यान देना इसके इक्वल में क्या आएगा m one, कब, जब m और n बराबर हो। M और n बराबर नहीं होंगे तब तो ये Orthogonal Function बन जाएगा, और m और n बराबर हैं तब ये हमारे पास से नॉर्मलाइजेशन फंक्शन बन जाएगा, तब ये हमारे पास क्या बन जाएगा, नॉर्मलाइज या नॉर्मलाइज फंक्शंस बन जाएगा। तो हम बोल सकते हैं कि हमारे पास ऑर्थोनॉर्मल सेट है वो भी नॉर्मलाइज फंक्शन होता है। समझिएगा, हम बोल सकते हैं कि जो ऑर्थोनॉर्मल सेट होता है वो भी हमारे पास क्या होता है भाई, नॉर्मलाइज फंक्शन होता है। तो हमारे पास ये कंडीशन है कि अगर आप एक सेट ऑफ फंक्शंस लेके चलते हैं तो हमारे पास इस प्रकार से सिचुएशंस आएगी। अगर m और n बराबर नहीं होते हैं तब तो ये Orthogonal Function ही ऑर्थोनॉर्मल सेट कहलाएगा, और अगर m और n बराबर आ जाते हैं तो इसके बराबर में वन आएगा। ये हमारे पास नॉर्मलाइजेशन या नॉर्मलाइज फंक्शंस, प्रोनाउंसिएशन सही करना भाई, पता नहीं मेरे तो उल्टे सुलटे शब्द निकल रहे हैं। नॉर्मलाइज फंक्शन से आएगा अगर बराबर वन होता है, m और n बराबर हो तो, और दोनों ही सिचुएशंस के अंदर m और n है नेचुरल नंबर के अंदर ही जाएंगे। ठीक है, अब आपका स्पेशल फंक्शंस पढ़ा हुआ है, यूनिट फोर्थ यूनिट फिफ्थ आप खूब अच्छे से पढ़ चुके हैं। तो इन दोनों इक्वेशंस को मैं एक साथ ऐसे लिख सकता हूं, अब आपका आगे पीछे का पढ़ा हुआ है इसलिए कोई दिक्कत आएगी नहीं। इक्वेशंस वन और टू को मैं दोनों को एक साथ ऐसे लिख सकता हूं कि इंटीग्रेशन से ए से b f of m into x f of n into x d x is equal to delta M n is equal to delta M n. तो कुल मिला के यही हमारे पास ऑर्थोनॉर्मल सेट है, ठीक है। इन दोनों को एक साथ हम ऐसे लिख सकते हैं f of m x into f of n x d x is equal to delta M n. चाहो तो आप बता सकते हो वेयर डेल्टा एम एन आपके पास क्या होता है भाई, क्रोनिकर, क्रोनिकर डेल्टा होता है। आप बता सकते हैं कि डेल्टा एम एन है वो हमारे पास क्रोनिकर डेल्टा होता है, ये वन होता है अगर m और n बराबर होते हैं, और इसकी वैल्यू जीरो होती है अगर m और n बराबर नहीं होते हैं। तो मान ले पहले कंडीशन ये मान लेते हैं m और n बराबर नहीं है, तब तो क्या जाएगा जीरो, तब तो क्या जाएगा जीरो, इक्वेशन वन बन जाएगा। और अगर m और n बराबर होते हैं तो यहाँ क्या लिखोगे वन, तो उस वक्त यहाँ भी m लिखोगे तो f m x, f m x अपने आप f ऑफ एम एक्स का होल स्क्वायर बन जाएगा। F of m x, f of m x, अगर m और n बराबर हुए तो ये वाली सिचुएशन बन जाएगी, यहाँ वन आएगा। M और n not is equal to one तो ये जीरो आ जाएगा, तो ये ऊपर वाला इक्वेशन वन बन जाएगा। और इसे आप विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। आगे चल के हमारे पास जो क्वेश्चंस आएंगे इस यूनिट के अंदर, कुछ क्वेश्चंस का फॉर्मेट हमें इस प्रकार से देगा, इंटीग्रेशन ए से b f of m x f of n x d x is equal to delta M n. तो पूरी लैंग्वेज में इसे कैसे लिखेंगे कि a set of functions f of k x k belongs to N for every x belongs to a b is said to be orthonormal set in a b if, मतलब यहां तक तो ऐसा का ऐसा, यहां तक तो मतलब हमारे पास ऐसा का ऐसा इफ, और इफ के बाद डायरेक्ट आप ऐसे लिख सकते हैं, मतलब इक्वेशंस वन और इक्वेशंस टू ना लिख के, मतलब आपको एग्जाम में थोड़ा सा कंफ्यूजन करेगा, ऐसे ना दे के इसको ऐसे लिख देगा। और जब क्वेश्चंस में आपको ऐसे डेल्टा एम एन दिखाई देगा तो जिसका तैयारी नहीं किया हुआ वो स्टूडेंट्स अलग ही दुनिया में चला जाएगा, मतलब समझ में नहीं आएगा कि आखिर उसको करना क्या है। इसलिए हमारे पास बेसिक कॉन्सेप्ट है वो हमेशा से आप मजबूत रखिएगा, ठीक है भाई। तो ये हमारे पास से डेफिनेशन हो गई ऑर्थोनॉर्मल सेट की। इसको एक लाइन के अंदर लिखेंगे तो हम इसके अंदर लिखेंगे, अगर m और n बराबर नहीं होते हैं तो ये तो ऑर्थोगोनल सेट में चला जाएगा, जीरो आ जाएगा। M और n बराबर होते हैं तो वन आ जाएगा, इसमें आ जाएगा, नॉर्मलाइज फंक्शंस की ओर ही चला जाएगा।
तब ये हमारे पास नॉर्मलाइज फंक्शन की ओर चला जाएगा। ठीक है, अब इसी के अंदर आप एक और छोटी सी डेफिनेशन लिखो, फिर हम अपना कॉन्सेप्ट सीखेंगे। यस, इसी के अंदर आप एक और छोटी सी डेफिनेशन लिखो, फिर इसके अंदर हम अपना कॉन्सेप्ट सीखेंगे। तो एक और डेफिनेशन है, वो है हमारे पास ऑर्थोगोनलिटी। लिखिए मेरे साथ साथ, जो तीसरी डेफिनेशन है वो है orthogonality. Orthogonality with respect to a weight functions, with respect to a भार, W E I G H T, वो वाला वेट वाला वेट फंक्शन। इसकी डेफिनेशन से भी सेकंड सेमेस्टर की एग्जाम में पूछी जा सकती है और बाकी students भी इसकी डेफिनेशंस ध्यान में रखिएगा। ये भी हमारे पास बिल्कुल सिंपल सी डेफिनेशन है, orthogonality with respect to weight functions. Same he definitions लिखेंगे, ए सेट ऑफ फंक्शंस लिखिए हमारे पास, ऐसी की ऐसी लिखिए, चलो लिख लेते हैं। ए सेट ऑफ फंक्शंस, आप भी लिखना स्टार्ट करो भाई। ए सेट ऑफ फंक्शंस, और मान लिया ये फंक्शंस भी हमारे पास एफ ऑफ के एक्स ही है, के बिलोंग करता है नेचुरल नंबर के अंदर, फॉर एवरी वेरिएबल एक्स है, ये डिफाइन है close interval a to b के अंदर, is said to be, same he definition है भाई, is said to be, is said to be, ये हमारे पास कहलाएगी ऑर्थोगोनलिटी विद, ऑर्थोगोनलिटी ये हमारे पास कहलाएगी orthogonality with respect to, with respect to, with respect to a weight function, ये हमारे पास कहलाएगी with respect to a weight function से in close interval a b if, in closed interval in, और डायरेक्ट लिखोगे close interval a b if. ठीक है भाई, सेम लाइन है ऐसी की ऐसी। तो आप तीनों चारों डेफिनेशंस के अंदर देखोगे तो आपको एक जैसी लाइन मिलेगी, ताकि आपकी गलती बिल्कुल भी ना हो, ताकि हमारे पास गलती बिल्कुल भी ना हो। तो ये आ जाएगा हमारे पास इंटीग्रेशन ए से b f of m x f of n x, f of m x, f of n x. देखिए ध्यान से, पहले वाली ही डेफिनेशंस लिखेंगे, is equal to delta M N. मैं चाहता तो यहां भी बता सकता था, पर एक बार फिर रिवाइज हो जाए। अभी अभी आपने जो डेफिनेशंस लिखी है ऑर्थोनॉर्मल सेट की, सेम ऐसे लिखे थे ना, दोनों इक्वेशंस लिखो या ऐसे लिखो, इसमें और इस वाले में फर्क क्या है? ऑर्थोनॉर्मल सेट और orthogonality with respect to weight functions के अंदर क्या फर्क है? इसके साथ वेट और जोड़ दियो तो यहां आप स्मॉल डब्ल्यू ऑफ एक्स और कर दियो, बस केवल इसके अंदर आप क्या करोगे, डब्ल्यू ऑफ एक्स और लगा दियो। अगर ये आप हटा देते हो तो ये डेफिनेशंस बन जाएगी ऑर्थोनॉर्मल सेट की। तो आप दोनों नाम ध्यान रखिए, ऑर्थोनॉर्मल सेट और orthogonality with respect to weight function. यानी अगर आपको डेफिनेशंस में वेट फंक्शंस दिखाई दे रहा है तो आप इसी वाले डेफिनेशंस के अंदर मल्टीप्लाई में डब्ल्यू एक्स और मल्टीप्लाई कर दियो, डब्ल्यू एक्स और मल्टीप्लाई कर दियो। तो ये functions f of m x, f of m into x, f of n into x into weight functions, जहां डब्ल्यू हमारे पास वेट या भार फलन को प्रदर्शित करेगा। ठीक है भाई, ये हमारे पास तीसरी डेफिनेशन थी। तो उम्मीद है ये तीनों डेफिनेशन से चार डेफिनेशन हो गई with respect to weight functions किया है तो हमारे पास हमने डब्ल्यू ऑफ एक्स और लगा दिया है, तो यहां तक मेरे हिसाब से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है भाई, तो मेरे हिसाब से आपको यहां तक कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये थी हमारे पास ही छोटी छोटी चंद डेफिनेशन से जो हमारे पास इस चैप्टर को शुरुआत करने से पहले हमें पता होना चाहिए। यस, इस चैप्टर को शुरुआत करने से पहले हमें इसके बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन से पता होना चाहिए। ठीक है, अगर हम बेसिक इंफॉर्मेशन नहीं जानेंगे तो इस चैप्टर के अंदर हमारे पास बहुत सारी प्रॉब्लम्स होगी, क्वेश्चन ही समझ में नहीं आएंगे। ये समझ लेना, अब तो हमारे तो क्वेश्चंस ही समझ में नहीं आएंगे। और अगर आप बिल्कुल सही तरीके से सीखेंगे तो मेरे को नहीं लगता कि आपको कहीं कोई दिक्कतें आएगी। ठीक है, तो ये चारों डेफिनेशन हैं, आप इसे अपने हिसाब से याद रखिएगा। चारों की लैंग्वेज एक जैसी है, मैं आपके नारे अलग अलग बता देता हूँ। पहली तो ऐसे है, f of x g of x d x is equal to zero, बाकी आगे पीछे क्या लिखना वो आपको पता ही है। फिर यह है एफ ऑफ एक्स का whole square into d x is equal to one. फिर ये आ जाएगी a to b f of m x f of n x d x, और दोनों को एक साथ ही लिखूंगा। फिर ये है हमारे पास a to b f of m x f of n x w into X d x is equal to delta M N. ठीक है, ये orthogonal function, normalise functions, orthonormal set और orthogonality with respect to weight functions, with respect to weight functions. तो ये चारों सिंबल से, ताकि अब हमारे पास किसी भी क्वेश्चंस में आएंगे तो हम बड़े ही इजीली पहचान जाएंगे कि हमारे पास किस प्रकार का फंक्शंस है। ठीक है भाई, ये हमारे पास किस प्रकार का फंक्शंस है। अब हम इस चैप्टर के अंदर हमारे पास सबसे इंपॉर्टेंट जो चैप्टर का नाम है boundary value problem, हम उसे समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर boundary value problem क्या होती है। यस, अब हम समझेंगे हमारे पास boundary value problem क्या होती है। तो एक तो इसका शॉर्ट में आप नाम लिख लीजिए, ये हमारे पास बीवीपी कहलाएगी और ऐसे एस लग के आ जाता है boundary value problems. ठीक है, बीवीपी लिखेंगे या बीवीपी आ जाएगा या बीवीपीएस आ जाएगा, और कभी कभी बीसीएस आ जाता है यानी बाउंड्री कंडीशंस। तो बाउंड्री कंडीशंस अलग बात है और लगभग एक जैसी बात है, मैच होती है एक दूसरे से, पर थोड़ा सा डिफरेंस है, वो भी आपको बताएंगे। तो सबसे पहले आप चैप्टर का नाम लिखेंगे boundary value problem क्या होती है। हम समझेंगे कि हमारे पास boundary value problem क्या होती है। तो अगर मैं इसी कंडीशंस को या boundary value problem को एवरेजली मोटा मोटा समझाऊं तो ठीक है, इसको क्योंकि इस जब तक इस कॉन्सेप्ट को नहीं समझेंगे तब तक हमारे पास आगे बढ़ने के इस चैप्टर में कोई फायदा नहीं है। ठीक है, तो इसको मैं दो प्रकार से, चलो दोनों तरीके से समझाता हूं इसे। या पहले ऐसे लिख लो कि बाउंड्री वैल्यू कौन कौन सी प्रॉब्लम होती है, पहले तो ये बताया होना चाहिए आपको। तो बिल्कुल अपना एक बार रफ वर्क है, ध्यान रखना। दो प्रकार की प्रॉब्लम्स होती हैं नॉर्मली, एक होता है आईवीपी और दूसरा होता है बीवीपी। एक होता है हमारे पास आईवीपी, दूसरा होता है हमारे पास बीवीपी। आईवीपी का मतलब है initial value problem, initial value problem, या हिंदी में हम बात करें तो प्रारंभिक समस्याएं, मतलब हम स्टार्ट करें किसी क्वेश्चन को उससे पहले ही प्रॉब्लम आ जाए। और दूसरी है हमारे पास boundary value problem, yes, दूसरी है हमारे पास boundary value problem, मतलब हमारे पास आगे जाके हम किसी विशेष बाउंड्री के ऊपर या विशेष सीमा के ऊपर रुक गए हैं, वो वाली प्रॉब्लम। क्योंकि फाइनल पोजीशन पे पहुंच जाएंगे तो हमारे पास फाइनल प्रॉब्लम तो होनी नहीं है, आंसर आ जाएगा। तो हमारे पास से मेनली दो प्रकार की प्रॉब्लम होती है, आईवीपी और दूसरी प्रॉब्लम होती है हमारे पास बीवीपी, यानी इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम्स और हमारे पास boundary value problem. इसको बहुत ज्यादा गहराई से तो हम डिस्कशंस करेंगे एमएससी फाइनल के अंदर।
यस, आप सही सुन रहे हैं और देख भी पा रहे हैं। एमएससी फाइनल के अंदर पेपर आएगा आपका integral transformations and integral equation. तो इस वाली बुक के अंदर थोड़ा सा एडवांस में बताना जरूरी है, क्योंकि अब हम इसका छोटा सा रूप ही एमएससी के अंदर पढ़ने वाले हैं, एमएससी प्री में या सेकंड सेम में। तो जैसे ही आप सेकंड वाले थर्ड सेमेस्टर में आएंगे या msc previous वाले फाइनल में आएंगे, तब हमारे पास एक पेपर आता है, लगभग कंपलसरी है, ऐसे तो ऑप्शनल है पर कंपलसरी सा ही रहता है, हर एक स्टूडेंट इसे ही सिलेक्ट करता है। तो इस इंटीग्रल इक्वेशंस के अंदर हमारे पास फिर से स्टार्ट होंगे इनर्शियल वैल्यू प्रॉब्लम और boundary value problem. तो हम आईवीपी और बीवीपी को बहुत ज़्यादा गहराई से तो हम एमएससी फाइनल में सीखेंगे, अगर आप जिंदा रहे तो। ये सही सुन रहे हो। और यहाँ हमारे जिंदा रहने का मतलब है अगर आप पास हुए तो, ठीक है, इसे सीरियसली मत ले लेना कि जिंदा और मरने की बात कर रहे हैं। जिंदा रहने का मतलब अगर पास हुए तो आप एमएससी फाइनल्स के अंदर आगे इसे जरूर सीखोगे, ठीक है। एक बार के लिए काम चलाने के लिए बहुत ही अच्छा तरीका है, ऐसे याद रखिए। इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम ऐसे होती है जैसे y of a is equal to c one, किसी क्वेश्चंस की कंडीशंस दे दी और कौन से क्वेश्चंस की कंडीशंस दे दी उससे पहले हमारे पास क्वेश्चंस पता होना जरूरी है। तो समझिए हमारे पास क्वेश्चन से इसका पता होना जरूरी है। जब तक हमारे पास क्वेश्चन ही नहीं पता होगा तो हम किसकी boundary value problem निकालेंगे। तो जैसे मान लो ये हमारे पास क्वेश्चन ऐसे है, क्वेश्चन ऐसे है d two y by d x square से plus five x d y by d x minus seven y is equal to x square. मान लो हमारे पास कोई भी एक differential equations का क्वेश्चन है, तो इससे पहले हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे। मतलब जैसे ही हम कोई प्रॉब्लम्स वगैरह देखते हैं कि कौन सी प्रॉब्लम होगी भाई, इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम होगी या हमारे पास boundary value problem होगी, तो किसके अंदर प्रॉब्लम होगी हमारे पास differential equations के अंदर, और बुक का नाम भी हमारे पास डिफरेंशियल इक्वेशन है। तो पहले तो हमारे पास सबसे पहले ही पहले ऐसी बातें देखने के लिए क्वेश्चंस का पता होना जरूरी है। तो हम लिखेंगे इस boundary value problem के अंदर, समझिएगा, इस boundary value problem के अंदर हम लिखेंगे कि since we know that, since we know that, हम एक इक्वेशन से ले लेते हैं, हम ऐसी ही एक इक्वेशंस ले लेते हैं। मान लिया कि ये सेकंड ऑर्डर तक लेके चलते हैं, हमने मान लिया कि एक सेकंड ऑर्डर की हमारे पास ऑर्डिनरी लीनियर differential equations है, कई नाम इसके अंदर आ गए, ordinary linear differential equations, differentials equations. समझिए हमारे पास सेकंड ऑर्डर की linear differentials equations is given by, is given by हमारे पास एक सेकंड ऑर्डर की ऑर्डिनरी, देखो आपको पता है ओडीई पीडीई, एक तो होता है ओडीई और एक होता है पीडीई। तो घबराइए मत, ऑर्डिनरी एक साधारण सा शब्द है। ये बोलेगा आप ऐसे काम में लीजिए d by d x d two by d x square, ये बोलता है पार्शियल, ये बोलता है नहीं ऐसे काम में लीजिए del by del x del two by del x square. तो ये तो होता है पार्शियल डेरिवेटिव, ये होता है सिंपल डेरिवेटिव, और सिंपल को ही हम ऑर्डिनरी differential equation से बोलते हैं। फिर दूसरी बात आती है लीनियर क्या है, तो लीनियर और नॉन लीनियर भी हम आगे सीखेंगे, ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ा Topic है। एक बार तो मैं क्वेश्चंस के माध्यम से ही बताऊंगा कि हमारे पास लीनियर क्या होता है, ठीक है। तो आगे इसे आप जरूर सीखेंगे, लीनियर और नॉन लीनियर, होमोजीनियस और non homogeneous, initial value problem और boundary value problem, और फिर फ्रेड हॉल और एक और इक्वेशंस आती है एमएससी फाइनल में, पूरा चैप्टर है और दो यूनिट एक साथ क्लियर होंगी तो वहां ये कॉन्सेप्ट आपका मजबूती के साथ समझ में आएगा। बट हम एक बार यहाँ कैसे सीखेंगे इस boundary value problem और इसके क्वेश्चंस को, तो मान के चलेंगे हम इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम और boundary value problem से पहले हमें क्वेश्चंस पता होना जरूरी है। और क्वेश्चंस हमारे पास यहाँ सेकंड ऑर्डर तक का ही देखेंगे। क्वेश्चंस एक बार हम यहाँ सेकंड ऑर्डर की ऑर्डिनरी differential equations तक देखेंगे। इसका मतलब सेकंड ऑर्डर है तो दो कंडीशंस हो गई, तो दो कंडीशंस हो गई। मान लो पहली वाली कंडीशंस है y of a is equal to c one और दूसरी वाली कंडीशन है y of a is equal to c two, y of a is equal to c two. मतलब अलग अलग कंडीशंस आएंगी, एक y के लिए आ गई, एक y double dash के लिए आ गई, कोई दो कंडीशंस आएंगी। दोनों की पहचान आपको कैसे रखनी है, यही boundary value problem में आ जाएगा। एक बार मैं सेम ही लिख लेता हूं, c1 और y of b is equal to c two, y of b is equal to c two. समझियो हमारे पास अगर ये वाले अंदर के दोनों पॉइंट एक जैसे आ गए, यस, अगर हमारे पास दोनों के पॉइंट एक जैसे आ गए, यहां भी देखिए अंदर a है, यहां भी अंदर a है, तो हमेशा इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम होगी। क्योंकि जैसे मान लो ये हमारे पास इंटरवल है a to be, हम इसी पॉइंट से चल रहे हैं, तो एक कंडीशन इधर है, ए भी हमारे पास इधर है। तो अगर ये दोनों का अंदर एक जैसा है तब तो जो प्रॉब्लम होगी वो इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम कहलाएगी। आप सोच रहे होंगे कि Topic हमारे पास बाउंड्री है, इसको क्यों घसीट रहे हैं बीच में, तो कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए ऐसा जरूरी है। तो सामान्यतः प्रॉब्लम्स दो प्रकार की होगी, इनर्शियल्स और बाउंड्री प्रॉब्लम्स। इनर्शियल्स में दोनों एक जैसे आएंगे, जबकि बाउंड्री में ये दोनों डिफरेंट डिफरेंट आएंगे, जबकि बाउंड्री के अंदर ये दोनों डिफरेंट डिफरेंट आएंगे। यहां कैसे आते हैं, कैसे भी आओ, कोई भी वैल्यू आओ हमें नहीं पता, यहां कोई भी कांस्टेंट वैल्यू आओ, इससे कोई लेना देना कोई पैसा नहीं है। पहचान तो ये है कि अगर ये दोनों एक जैसे आ गए तब तो वो प्रॉब्लम्स होगी हमारे पास इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम, और अगर ये हमारे पास यहाँ डिफरेंट डिफरेंट आ गए तब हमारे पास होगी ये boundary value problem. जैसे मान लो मैं एक एग्जांपल लिखता हूं, आपको लिखना नहीं है, केवल और केवल समझना है। एग्जाम्पल है d two y by d x square से minus d y by d x is equal to five. मान लो सिंपल सा एग्जाम्पल ऐसे है, या ऐसे मान लो एक बार y is equal to five. हम चाहो तो इसका सॉल्यूशंस भी करते हैं सी एफ और पी आई लगा के, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शंस और पार्टिकुलर इंटीग्रल लगा के। ये d two minus one into five is equal to five, आपको पता है ये लीनियर इक्वेशंस है, सेकेंड ऑर्डर की लीनियर differential equations है, ठीक है, ये बात आप अच्छे से जानते हो। ओके, जैसे मान लो ये हमारे पास एग्जांपल है, इसकी कंडीशंस दे दी कि y जीरो के ऊपर तो इसकी वैल्यू टू रखनी है और y डैश वन के ऊपर इसकी वैल्यू आपको थ्री रखनी है, या मान लो थ्री रखनी है, ऐसे मान लो। तो ये हमारे पास कौन से प्रकार की प्रॉब्लम हुई, तो आपको तो बस ये अंदर वाला देखना है, आपको तो ये अंदर वाली देखनी है। और ये वास्तव में अभी तो आपको ये चलो मैंने ग्राफ बना के बता दिया कि अंदर वाली देखिए, वहां आपको ऐसे देखना है y of x is equal to y of x is equal to, तो यहां x की वैल्यू डिसाइड करेगी। अगर दोनों जगह है x की वैल्यू एक समान है, जैसे ये भी जीरो है और ये भी जीरो है, सोचिए इस बात को, ये भी जीरो है और ये भी जीरो, दोनों पॉइंट एक जैसे हो गए, तो हमारे पास आने वाली प्रॉब्लम्स कैसी होगी, इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम। हमारे पास आने वाली वैल्यू कैसी होगी, इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम। और जैसे मान लो यहाँ डिफरेंट आ गया, तभी हमारे पास किस में चली जाएगी, boundary value problem में। अगर ये हमारे पास ये भी मान लो वन आ गया तो किस में चली जाएगी, फिर से इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम में। ये हमारे पास जीरो आ गई, तो कहने का मतलब दोनों डिफरेंट होंगे।
ये दोनों पॉइंट डिफरेंट हो गए तब तो होगी हमारे पास boundary value problem, दोनों पॉइंट एक जैसे होंगे तब हमारे पास होगी इनर्शियल वैल्यू प्रॉब्लम। अब देखिए हमारे पास चैप्टर का नाम क्या है, boundary value problem. देखिए ध्यान से, चैप्टर का नाम क्या है, boundary value problem. तो क्वेश्चंस भी हमारे पास कैसे आएगा, boundary value problem से। तो ये ए अलग से आएगा और बी हमारे पास अलग से आएगा, मतलब इसके दोनों पॉइंट हमेशा हमेशा डिफरेंट डिफरेंट आएंगे अपने Syllabus में, क्योंकि चैप्टर का नाम ही क्या है, boundary value problem है। इसका मतलब इस इनिशियल्स का कोई लेना देना नहीं है। तो पहला ही पहला माइंड में आपके पास ये कॉन्सेप्ट रहेगा कि वास्तव में boundary value problem का मतलब क्या हुआ। वास्तव में boundary value problem का मतलब हमारे पास क्या हुआ, तो यहाँ y of a और y of b, ये हमारे पास दो डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट के ऊपर हमारे पास रिजल्ट आएगा। ठीक है, ये हमारे पास दो डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स के ऊपर रिजल्ट आएगा। कब आएगा, कब देख पाएंगे हम बाउंड्री वैल्यू है या इनर्शियल वैल्यू प्रॉब्लम है, उससे पहले हमारे पास डिफरेंशियल इक्वेशन पता होनी चाहिए। और differential equations भी हमारे पास सेकंड ऑर्डर की, इसको मैं स्टैंडर्ड लैंग्वेज में लेता हूं। इसको हम क्या करते हैं भाई, स्टैंडर्ड लैंग्वेज में लेते हैं। तो सेकंड ऑर्डर की आप ऐसे लिखोगे P x d two y by d x square, d two y by d x square plus q x plus q x d y by d x plus q x d y by d x plus r x into y, r x into y और is equal to में या तो एस एक्स मान लो या मान लो एफ ऑफ एक्स, इसके बराबर में हमारे पास मान लो एफ ऑफ एक्स। तो कैसे भी ले लो, देखिए ऑर्डर फर्स्ट ये हाईएस्ट सेकंड ऑर्डर तक, तो ये क्या हो गई हमारे पास सेकंड ऑर्डर की। और लीनियर differential equations है, लीनियर differential equations क्या होती है और नॉन लीनियर differential equations क्या होती हैं वो आपको पता ही है। जैसे मैंने ये लिख दिया d two y by d x square minus y is equal to five, आपको पता है ये एल डी ई है, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन खूब अच्छे से किया है। अगर इसी क्वेश्चन को मैं ऐसे लिख दूं कि y square आ गया तब आपको पता है ये नॉन लीनियर है, क्योंकि y की पावर वन ही रहनी चाहिए। तो लीनियर और नॉन लीनियर तो आपके बीएससी सेकेंड ईयर में भी अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, या फिर यहाँ जरूरत पड़ेगी तो यहाँ भी बता दिया जाएगा। तो सबसे पहले हमें boundary value problem देखनी है, उससे पहले ही पहले हमें देखना होगा कि आखिर हमारे पास सेकंड ऑर्डर की लीनियर differential equations क्या होती है। अगर मैं इस शब्द को ना लिखूं तो भी चल जाएगा, ठीक है। इसका मतलब ये होता है कि d बाई डी एक्स आएगा, पार्शियल होता तो डेल आ जाता, ठीक है। या इसको ऐसे लिखो, स्टैंडर्ड लैंग्वेज में ऐसे लिखो, कि पी एक्स ऐसे कर लो, वाई डबल डैश एक ही लाइन में आ जाएगी, Q x y dash x plus R x into y is equal to f of x. ये हमारा पास पहला ही पहला टॉपिक चल रहा है कि boundary value boundary value problem आखिर होती क्या है। ठीक है भाई, boundary value problem आखिर हमारे पास होती क्या है। तो ये हमने एक इक्वेशंस ले लिया। अब देखो जैसे ही हम आपका सिलेबस देखते हैं तो सिलेबस में सबसे पहले, क्योंकि हमें कई सारी चीजें यही एक साथ लेके चलनी है तो इस लेक्चर्स में तो नहीं होगी, कंटिन्यूसली इसे रखेंगे। तो जैसे ही आप सिलेबस देखते हैं तो सिलेबस का पहला ही पहला टॉपिक क्या है? सिलेबस का आपका पहला ही पहला टॉपिक है linear homogeneous, linear homogeneous. Yes, syllabus का पहला ही पहला टॉपिक है linear homogeneous boundary value problems. Yes, ये हमारे पास सिलेबस का पहला ही पहला टॉपिक है कि linear homogeneous boundary value problem. तो भाई होमोजीनियस क्या होती है? एक होता है होमोजीनियस, एक होता है नॉन होमोजीनियस। ठीक है, boundary value problem हमने थोड़ा सा समझा है कि दोनों पॉइंट ही डिफरेंट डिफरेंट होने चाहिए। यहां भी कुछ होगा और यहां भी कुछ होगा, ये दोनों डिफरेंट डिफरेंट होंगे तो इतना पॉइंट तो बता देता है कि ये boundary value problem है। एक होता है हमारे लीनियर, मतलब ये हमने लिख ही लिया कि जो इक्वेशंस हमने ली है, देखो y का y है, कहीं भी y square जैसा कुछ नहीं आया है, तो ये हमारे पास लीनियर लीनियर इक्वेशंस हो गई। अब हमारे पास चेक करना है होमोजीनियस और नॉन होमोजीनियस। तो यहां देखिए इन इक्वेशन वन, लिखिएगा इस बात को, इन इक्वेशन वन अगर हमारे पास f of x is equal to zero आ जाए, मतलब लास्ट टर्म अगर हमारे पास जीरो आ गई तब तो ये हमारे पास होगी होमोजीनियस, है ना भाई, काफी सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। तब ये होगी हमारे पास होमोजीनियस लीनियर differential equations, तब ये होगी हमारे पास homogeneous linear differential equations. And if अगर एफ ऑफ एक्स हमारे पास जीरो ना हो तब ये होगी हमारे पास नॉन होमोजीनियस, तब ये हमारे पास क्या होगी भाई, non homogeneous linear differential equation. Yes, तब हमारे पास क्या होगी ये non homogeneous linear differential equation. तो देखिए कहाँ चल रहे थे, बीच बीच में हमारे पास क्या आ रहा है। तो स्टार्टिंग के दो लेक्चर ही इस यूनिट की दशा और दिशा दोनों तय करेंगे कि आप कितना कॉन्सेप्ट समझ पाते हो, कितना कॉन्सेप्ट हमें करना है, क्या छोड़ना है, क्वेश्चंस कैसे आएगा, कौन सा मेथड कहाँ से अप्लाई करूं ताकि हमारा रिजल्ट और एक्सप्लेनेशन से अच्छे से समझ में आ जाए। तो चिंता मत करो, दोनों सिलेबस में है। हाँ, दोनों सिलेबस में है। होमोजीनियस वाला पार्ट है, होमोजीनियस वाला पार्ट है, ये तो आप इसी यूनिट सेकंड के अंदर करोगे। आपका पहला ही पहला टॉपिक ही यही है कि linear homogeneous boundary value problems, ठीक है। दूसरा है हमारे पास नॉन होमोजीनियस, ये सेकंड सेमेस्टर के students के लिए आप देखोगे यूनिट थर्ड के अंदर। तो आपको जस्ट आगे वाली यूनिट है उसके अंदर हम नॉन होमोजीनियस भी पढ़ेंगे। तो आज इस वाली यूनिट के अंदर, इस वाली ये जो सेकंड यूनिट चल रही है, इस सेकंड यूनिट के अंदर हर बार इस क्वेश्चन में हमारे पास एफ ऑफ एक्स क्या आएगा, आगे लिख के जीरो। यहाँ हमारे पास आगे एफ ऑफ एक्स हर बार क्या लिख के आएगा, जीरो लिख के आएगा, ठीक है। यहाँ हमारे पास एफ ऑफ एक्स क्या लिख के आएगा, जीरो लिख के आएगा। आगे वाली यूनिट में चलेंगे तब यहाँ एक्स का फंक्शन या कोई कांस्टेंट वैल्यू, एक्स का फंक्शन या कोई कांस्टेंट की वैल्यू आएगी। तो सबसे पहले तो आप यही समझिए कि आखिर हमारे पास होमोजीनियस और नॉन होमोजीनियस का सीन क्या है। तो आपके सिलेबस में जो पहला ही पहला टॉपिक था भाई होमोजीनियस, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुआ अभी, देखिए ध्यान दो, कहीं ऐसे मत समझना कि समझ में आ गया है। केवल और केवल ये बताया है कि ये इक्वेशंस हमारे पास होमोजीनियस कब होगी, जब हमारे पास f of x is equal to zero होगी। और ये हमारे पास नॉन होमोजीनियस कब होगी, जब ये हमारे पास इस एफ ऑफ एक्स के बराबर हमारे पास कोई ना कोई वैल्यू आ जाए, ठीक है। तो ये हमारे पास boundary value problems का टॉपिक, ये जो चैप्टर का नाम चल रहा है boundary value problem, इसे हम एक बार समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमने सीखा कि एक सेकंड ऑर्डर की लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है और ये होमोजीनियस होगी अगर इस एफ ऑफ एक्स के बराबर जीरो हो जाए। क्यों कर रहे हैं हम होमोजीनियस, पहला ही पहला टॉपिक हमें यही पढ़ना है कि linear homogeneous boundary value problem, ठीक है भाई। पहला ही पहला टॉपिक है हमारे पास linear homogeneous boundary value problem. तो हम इसमें आगे नेक्स्ट लेक्चर्स में डिस्कशंस करेंगे। अभी boundary value problem आपको समझ में नहीं आई है, ध्यान देना, कहीं आपको लगे कि हाँ boundary value problem समझ में आ गई है, लेवल इसके अलग अलग हैं। केवल और केवल यही बताया है कि ये डिफरेंट होने चाहिए, बस ये डिफरेंट है तो boundary value problem होती है, और ये हमारे पास सेम है, ये हमारे पास एक समान है, तब इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम होती है। अब यहाँ क्या आएगा, यहाँ क्या आएगा, आगे हम डिस्कशंस करेंगे ताकि हम boundary value problems और बाउंड्री कंडीशंस के इन क्वेश्चनों को बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन कर सकें। फिर ऐसी इक्वेशंस के सॉल्यूशंस के तरीके क्या हैं, तो एक आइगन वैल्यू आइगन फंक्शन आएगा, एक स्टर्म लियोविली इक्वेशंस आएगा, एक green Function आएगा। green फंक्शंस को भी आप यूनिट फोर्थ के अंदर पढ़ेंगे सेकंड सेमेस्टर वाले। तो ऐसे इसके अंदर मतलब बहुत सारे questions, equations, homogeneous, non homogeneous, linear है, नॉन लीनियर है, boundary value problem है, इनिशियल वैल्यू प्रॉब्लम है, ये सारे शब्द आपस में फंसे हुए हैं। तो हम बिल्कुल विस्तार से हम नेक्स्ट लेक्चर्स में डिस्कशंस करेंगे। अभी के लिए केवल और केवल आप इतना सा याद रखोगे और Topic का नाम ये मत डालना भाई boundary value problems है, ठीक है, ये चैप्टर का नाम है। कहीं आप यही सोच लो कि ये क्या हो गया, boundary value problem चल रही है, तो आप पहले हेडिंग लगा लो, ये चैप्टर का नाम चल रहा है। यस, ये हमारे पास पहला ही पहला Topic है, मैं बताना भूल गया था कि पहले हम बाउंड्री को समझ रहे थे। पहला ही पहला Topic की हेडिंग डालो आप, लीनियर होमोजीनियस। यस, आप लिखिए, ये Topic चल रहा है हमारे पास लीनियर होमोजीनियस Topic चल रहा है हमारे पास N E linear homogeneous boundary value problem, boundary value problem, boundary value problem. तो अभी हम इस Topic में केवल इस डिस्कशंस पे पहुंचे हैं कि ये इक्वेशंस लीनियर है, होमोजीनियस के लिए हम एफ ऑफ एक्स की जगह जीरो रख देंगे। आगे जब हम चैप्टर पढ़ेंगे यूनिट थर्ड में, वहां नॉन होमोजीनियस आएगी, उस वक्त ये एफ ऑफ एक्स के बराबर किसी भी कीमत पे जीरो नहीं आएगा। तो इसका हम विस्तार से डिस्कशन से जस्ट नेक्स्ट लेक्चर्स नंबर टू में करेंगे। तो आप लेक्चर्स वन कंप्लीट होने के बाद कंटिन्यू रखिएगा, इसे दोनों लेक्चर्स एक साथ देखिएगा, लंबे समय तक बैठ के पढ़ने की कैपेसिटी उत्पन्न कीजिए। अभी हाल ही में आप एमएससी में आए हैं, काफ़ी दिन हो गए हैं, सेकेंड सेमेस्टर में आए हैं, तो थोड़ा पढ़ने के लिए टाइमिंग वगैरह आपको समझाने की जरूरत नहीं है, कितना चाहिए, कितनी मेहनत करनी है, ये सब आप खुद समझदार हो। तो इसे कंटिन्यू रखिएगा। हमने केवल लीनियर की बात की है, होमोजीनियस बताया है कि एफ ऑफ एक्स जीरो होगा। अब आगे इस लीनियर होमोजीनियस यानी इस सिचुएशंस को हम इस boundary value problem से कनेक्ट करेंगे और इसके मेथड के तरीके देखेंगे, कैसे कैसे मेथड इसका सोल्व होता है। तो eigen value, eigen function, Sturm Liouville और green Function जैसे मेथड से ये इक्वेशंस हल होंगी, उसको हम वन बाई वन करके समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर्स में ऐसा कैसा स्क्रीन पे ऑलरेडी लिखा हुआ मिलेगा। तो चलिए जस्ट मिलिए मेरे को नेक्स्ट लेक्चर्स नंबर टू के अंदर। ओके भाई।